दोस्तों जब भी कोई बंदा यूट्यूब स्टार्ट करना चाहता है तो उसके माइंड में ये क्वेश्चन हमेशा आता है ना कि आखिर मुझे Starting में कितने चैनल बनाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों Starting में हम लोग एक नीच सेलेक्ट नहीं कर पाते हैं। एंड ऐसे में क्या होता है कि अगर हम किसी को देखते हैं यूट्यूब पर ब्लॉगिंग करते हुए ना, तो हमको लगता है कि हम भी ब्लॉगिंग करके वीडियो बना सकते हैं। एंड यहाँ पर हम लोग देखते हैं किसी बंदे को टेक का न्यूज़ दे रहा है यानी टेक्निकल न्यूज़ दे रहा है, तो हमको ये भी लगता है कि चलो हम भी टेक्निकल का न्यूज़ देंगे, हम भी यूट्यूब से पैसा कमाएंगे। एंड ऐसे में ये भी लगता है ना कि कोई बंदा गेमिंग करके पैसा कमा रहा है, गेम खेल करके वीडियो डाल करके, तो हमको ये भी माइंड में आता है ना कि हम भी गेम खेल सकते हैं, काफ़ी आसानी तो है गेम खेलने में, हम भी गेमिंग के चैनल बनाकर पैसे कमा सकते हैं। मतलब Starting में हम एक कोई पर्टिकुलर नीच सेलेक्ट नहीं कर पाते हैं। एंड ऐसे में हमारे माइंड में ये क्वेश्चन जरूर आता है ना कि आखिर मुझे Starting में कितने चैनल बनाना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप भी एक यूट्यूबर हैं एंड आप भी एक YouTube Channel स्टार्ट करना चाहते हैं, यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो कंप्लीट देखना, क्योंकि दोस्तों मैं भी आपकी तरह एक यूट्यूबर हूं एंड मैं भी अपने चैनल पर लगभग दस महीने से काम कर रहा हूं। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉपर तरीके से बताने वाला हूँ ना कि आखिर यूट्यूब को आपको स्टार्ट कैसे करना चाहिए एंड Starting में आपको कितने चैनल बनाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मुझे भी यूट्यूब के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज हो गई है, मैंने भी यूट्यूब को स्टार्ट कर चुका हूँ, तो मुझे भी थोड़ी बहुत जानकारी हो गई है, जो कि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आप भी एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो इस वीडियो कंप्लीट देखना, थोड़ा बहुत मैं जानकारी देने वाला हूँ जिससे आप एक यूट्यूब को स्टार्ट कर पाएंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पहले बार चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अभी के टाइम पे YouTube Channel बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक ना। YouTube Channel तो काफ़ी आसानी से बन जाता है, आपको एक ईमेल आईडी बना करके आप आसानी से एक चैनल बना सकते हैं। बट दोस्तों YouTube Channel बना करके उसको मैनेज करना काफ़ी बड़ी बात होती है। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको पता होगा कि अभी के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन आ गया है यूट्यूब पर। किसी भी कैटेगरी में बात करें ना, हर फील्ड में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। एंड ऐसे में अगर आप एक यूट्यूब पर काम करना चाहते हैं तो आपको रेगुलर काम करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर होता क्या है ना कि YouTube Channel तो हम लोग बना लेते हैं, बट YouTube Channel बनाने के बाद YouTube Channel मैनेज करना काफ़ी बड़ी बात होती है। अगर आप एक नए नए यूट्यूबर हैं, आपने यूट्यूब अभी Starting करना चाहते हैं, तो मैं आपको एक चीज़ जरूर कहूँगा ना, अभी के टाइम पर आप सिर्फ एक चैनल बनाइए। अब एक चैनल बनाने से इसके प्रॉफिट क्या होगा ना कि आप अच्छे से काम कर पाएंगे। देखिए Starting में क्या होता है कि हमको यूट्यूब के बारे में नॉलेज नहीं होता है, कुछ भी नहीं नॉलेज नहीं होता है, अभी हमको सीखना होता है। मैं अपना खुद का बताऊँ तो मैं अभी दस महीने से यूट्यूब पर काम कर रहा हूँ। मुझे एक वीडियो बनाने के लिए ना लगभग बीस से पच्चीस वीडियो देखना पड़ता है। तो अब जाकर कहीं मैं एक टॉपिक डिसाइड करता हूँ, कैसे वीडियो में बतानी है, एडिटिंग, थंबनेल सब कुछ करने में मैं प्रॉपर तरीके से मैं बताऊँ तो एक वीडियो बनाने में मुझे पाँच से छः घंटे लग जाते हैं। एंड ऐसे में दोस्तों अगर आप भी एक न्यू क्रिएटर हैं तो Starting में आप दो से तीन चैनल बना लेते हैं ना, तो आपको टाइम नहीं मिल पाएगा एंड आप एक चैनल पर भी सही से काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी के टाइम पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। एंड अभी के टाइम अगर आप अपने चैनल पर सब कुछ बेस्ट करके नहीं देंगे ना तो आपका चैनल ग्रो नहीं होता है, कोई भी आपके वीडियो को नहीं देखता है, क्योंकि कंपटीशन बहुत है। आप जो वीडियो बना रहे हैं ना वही वीडियो यूट्यूब पर बनाने वाले आज के टाइम पर लाखों में लोग पड़े हैं, तो कोई भी आपका वीडियो नहीं देखेगा जब तक आप बेस्ट करके नहीं दीजिएगा। तो मैं आपको एक चीज़ जरूर कहूँगा कि अभी के टाइम पे अगर आप YouTube Channel बनाना चाहते हैं, यूट्यूब को स्टार्ट करना चाहते हैं, तो सिर्फ आप एक चैनल बनाइए।
क्योंकि देखिए आप एक चैनल बनाइएगा ना तो आपके माइंड में ये नहीं कन्फ्यूजन रहेगा ना कि मुझे इस चैनल के लिए भी काम करना है, इस चैनल के लिए भी काम करना है। सिर्फ एक चैनल पर आपको फोकस रहेगा एंड वहाँ पर आप फुल फोकस के साथ काम करिएगा ना तो अपना बेस्ट दीजिएगा एंड जितना बेस्ट दीजिएगा ना तो आपका चैनल काफ़ी तेज़ी से ग्रो होगा। यूट्यूब पर काम करना इतना आसानी होता है ना, तो जितने भी आज के टाइम पर बड़े बड़े यूट्यूबर हैं ना, उनके आज दस दस पंद्रह पंद्रह चैनल होते हैं। कोई क्यों वो लोग सिर्फ एक चैनल पर काम करते हैं? जैसे आप मनोज को ही देख लीजिए, सिर्फ दो चैनल है, ब्लॉगिंग का एंड टेक का। अगर वो चाहते हैं तो और पाँच छः चैनल नहीं बना सकते थे, क्योंकि YouTube Channel जब बनाना इतना आसान होता, काम करना इतना आसान होता, तो और भी तो चैनल बना सकते थे और भी पैसे आते, कौन सा उसमें फ़र्क पड़ता है उनको। बट ऐसा नहीं होता, ठीक ना, क्योंकि यूट्यूब पर अभी के टाइम पर कंपटीशन बढ़ गया है एंड YouTube Channel बनाना कोई बड़ी बात नहीं होती है, मैनेज करना बड़ी बात होती है। तो ऐसे में मैं आपको एक चीज़ जरूर कहूँगा कि अगर आप एक YouTube Channel बनाना चाहते हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप एक पर्टिकुलर नीच सेलेक्ट करिए, किस नीच पर काम करना है, गेमिंग में, ब्लॉगिंग में, टेक में, कौन सा कैटेगरी में काम करना है एंड उस कैटेगरी में एक चैनल ही बनाइए एंड उसी पे आप Starting में फुल फोकस के साथ काम करिए, तो आपका चैनल डेफिनेटली ग्रो होगा। क्योंकि अभी के टाइम पे आपको बेस्ट देना पड़ेगा, किसी भी कैटेगरी में काम करें आपको बेस्ट देना पड़ेगा तो ही आपका चैनल ग्रो होगा। आप मेरी वीडियो देखिए, पहले के टाइम पर मेरा वीडियो देखना, अभी के टाइम पर मेरा वीडियो देखना, मैं हमेशा इंप्रूवमेंट करते रहता हूँ अपने स्किल में, बोलने में, थंबनेल, वीडियो क्वालिटी सब कुछ इंप्रूव करते रहता हूँ। तो ये चीज़ कब होता है? जब आप एक चैनल पर काम करते हैं। मेरे पास भी दो चैनल और पड़ा हुआ है, बट मैं उन दो चैनल को छोड़ दिया हूँ क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं मिलता है। इस चैनल से मुझे टाइम नहीं मिलता है क्योंकि मैं भी अभी नायब की तरह एक न्यू यूट्यूबर हूँ एंड मुझे एक वीडियो बनाने के लिए ना काफ़ी ज़्यादा वीडियो देखना पड़ता है, उसके बाद सीखना पड़ता है, टॉपिक फाइंड करना, वीडियो बनाना, बहुत कुछ होता है। तो यहाँ पर आपको टाइम नहीं मिलता है, ठीक ना। तो अगर आप एक एज ए यूट्यूबर बनना चाहते हैं, यूट्यूब पर कैरियर लेना चाहते हैं, यूट्यूब से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप एक चैनल बनाइए, पहले एक चैनल को काफ़ी अच्छे से ग्रो कीजिए एंड जब आपका चैनल ग्रो हो जाता है, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या फिर पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स हो जाते हैं ना, तो आपकी कहीं ना कहीं एक फेस वैल्यू बढ़ जाती है, आपको लोग सुनना पसंद करने लगते हैं, देखना पसंद करते हैं। तो वहाँ पर अगर आप कोई एक चैनल बनाते हैं ना तो आपका वो भी चैनल काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो जाएगा। बट Starting में आप एक चैनल ही बनाइए, काफ़ी अच्छे से काम करिए, हंड्रेड परसेंट आपका चैनल ग्रो होगा, ठीक ना। तो ये काफ़ी लोगों का माइंड में आता है ना कि जब बंदा यूट्यूब नया नया स्टार्ट करना चाहता है तो वो नीच सेलेक्ट नहीं कर पाता है एंड ऐसे में क्या होता है कि दो से तीन चार चैनल बना लेते हैं, बट वहाँ पर एक भी चैनल पर सब सही से काम नहीं कर पाइएगा ना तो आपका चार चैनल भी बर्बाद हो जाएगा, कोई मतलब नहीं बनेगा चार चैनल बनाने का। तो सिर्फ एक चैनल बनाइए एंड उसी पर फुल फोकस के साथ काम करिए एंड सब कुछ अपना बेस्ट दीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका चैनल ग्रो होगा। एंड चैनल ग्रो होने के बाद आप कितना भी चैनल बना लीजिए, सब चैनल आपका ग्रो हो जाता है, ठीक ना। बट Starting में एक चैनल ही बनाना चाहिए। तो बाकी दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था एंड I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पहले बार चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।